जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे Assam Rifles Clerk Post Bharti की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। आप सभी को पता है Assam Rifles के तरफ से 1380 पोस्ट पर नई भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है, जिसमें काफ़ी सारे पोस्ट है और पिछले वीडियो में मैंने इन सभी के बारे में आप सभी को बताए थे। लेकिन आज की इस वीडियो में जानेंगे स्पेशल क्लर्क पोस्ट के बारे में, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का सवाल था कि क्लर्क पोस्ट में फॉर्म अप्लाई करने के लिए एज लिमिट क्या होना चाहिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाता है, हाइट इसमें कितना रहता है, सिलेक्शन प्रोसेस इसका कैसे होता है, ये जॉब प्रोफाइल इसका क्या रहता है, इसमें सैलरी कितना मिलता है। और साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि ये जितने भी पोस्ट पर इसमें भर्ती जारी किया गया है, इसमें सबसे बेस्ट पोस्ट जो है क्लर्क पोस्ट ही माना जाता है, क्योंकि इसका इनिशियल रैंक अभी हवलदार का है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आपको देखने को मिलेगा। वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें इस भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स की, तो आप सभी को बता दें क्लर्क के लिए जो आपका टोटल पोस्ट है वह दो सौ सतासी रहने वाला है। हालांकि 1380 पोस्ट पर यह भर्ती आया है, जिसमें और काफ़ी सारे पोस्ट है, लेकिन क्लर्क के लिए जो है दो सौ सतासी आपका पोस्ट रहेगा। अप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो हंड्रेड रुपया जनरल ईडब्ल्यूएस एंड ओबीसी के लिए और एससी एसटी फीमेल के लिए एक भी रुपया नहीं लगेगा। इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन मोड से आपको अप्लाई करना होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं एज लिमिट की, तो आप सभी को बता दें मिनिमम एज जो है आपका 18 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम जो है 25 वर्ष ये जनरल के लिए है। अगर आप सभी ओबीसी से हैं तो 3 वर्ष का एज में छूट और एससी एसटी से है तो 5 वर्ष का छूट, यानी कि अगर आप ओबीसी से हैं तो मैक्सिमम 28 और एससी एसटी से है तो मैक्सिमम जो है 30 बरस आपका एज लिमिट रहेगा। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये सवाल है कि एज लिमिट जो है कब से काउंट किया जाएगा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप सभी को पता है कि अभी शॉर्ट नोटिस आया है, फुल नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो कन्फर्म तो अभी आप सभी को नहीं बता सकते हैं, लेकिन टेंटेटिव आप सभी को बता दें एक्सपेक्टेड एक पाँच दो हज़ार बाईस जो है एज लिमिट काउंट करने का डेट हो सकता है। ये कन्फर्म नहीं है। 1 मई 2022 तक जो है 18 वर्ष आपका मिनिमम होना चाहिए, यानी कि इस दिन से जो है आपका एज काउंट किया जा सकता है, लेकिन ये कन्फर्म नहीं है क्योंकि अभी फुल नोटिफिकेशन नहीं आया है। इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों आप सभी को बता दें इसमें सिंपली अगर आप ट्वेल्थ पास है किसी भी सब्जेक्ट से किसी भी बोर्ड से ऑल इंडिया, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सिंपली इसमें ट्वेल्थ पास मांगा जाता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बता दें कि इसमें जो है स्किल टेस्ट भी होता है या ट्रेड टेस्ट भी आप सभी बोल सकते हैं। स्किल टेस्ट के अंतर्गत इंग्लिश टाइपिंग जो है 35 वर्ड पर मिनट और अगर आप सभी हिंदी में करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट जो है यहाँ पे मांगा जाता है। यानी कि इसमें स्किल टेस्ट भी कंडक्ट कराया जाता है, जिसमें इंग्लिश में अगर आप टाइपिंग करते हैं तो 35 वर्ड पर मिनट करना होगा और अगर आप इंग्लिश में नहीं करना चाहते हैं, हिंदी में करना चाहते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट जो है आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है अगर आप क्लर्क पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं।
तो आपको जो है टाइपिंग का भी नॉलेज होना चाहिए, या आप सभी टाइपिंग टेस्ट जो है सीख सकते हैं किसी भी कंप्यूटर जहां पे जो है इसकी सेंटर हो वहां पर जाकर। तो दोस्तों ये जो स्किल टेस्ट है पीटी पीएसटी के बाद जो है कंडक्ट कराया जाता है। पीटी पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो है स्किल टेस्ट आपका कंडक्ट कराया जाता है। इसके बाद आप सभी को बता दें इस भर्ती के अंतर्गत सिलेबस आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि पीटी पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका एग्जाम होगा। इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आपका फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में आपका पीटी एंड पीएसटी जो है आपका होने वाला है। इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा। उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, जिसमें आपसे जो है टाइपिंग स्पीड मांगा जाएगा। तो स्किल टेस्ट भी आपका जो है साथ ही में कराया जाता है। इसके बाद जो है रिटन एग्जाम होगा, मेडिकल होगा और फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसके बाद पीटी की बात करें तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर इसमें हाइट होना चाहिए। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनका हाइट कम होता है, 170 नहीं होता है, तो वैसे स्टूडेंट के लिए ये वैकेंसी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि क्लर्क पोस्ट के लिए जो है हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर ही मांगा जाता है। और फीमेल की बात करें तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। और दोस्तों आप सभी को बता दें, अगर आप सभी एसटी कैटेगरी से है ऑल इंडिया तो आपका एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ही रहेगा। और अगर आप सभी नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं, नॉर्थ ईस्ट में जो स्टेट पड़ता है जैसे कि गढ़वाल, कुमाऊं, डोगरा, मराठा, ये कुछ कम्युनिटी हो गया। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, नागालैंड, सिक्किम, असम, मिजोरम, ये सभी कुछ ऐसे स्टेट है जो नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है, उनके लिए भी यहाँ पे एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट मांगा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हाइट इसमें कम रहता है, आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका हाइट 170 सेंटीमीटर नहीं है तो आप सभी के लिए क्लर्क पोस्ट सबसे बेस्ट रहने वाला है। और चेस्ट की बात करें तो मिनिमम छिहत्तर सेंटीमीटर इसमें मांगा जाता है, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट। इसके बाद यहाँ पे पीएसटी की बात करें तो मेल के लिए 5 किलोमीटर रेस 24 मिनट में और फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर रेस जो है साढ़े आठ मिनट में। दोस्तों ये पीटी के अंतर्गत आता है और जो आप ये देख रहे हैं ये पीएसटी के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे पीटी के अंतर्गत बात करें तो आपका रनिंग जो है कंडक्ट होता है, जिसमें फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े आठ मिनट में और मेल के लिए 5 किलोमीटर 24 मिनट में। जो सबसे पहले आपका जो है रेस ही होने वाला है, यानी कि रनिंग होने वाला है। जब आप रनिंग क्वालिफाई करेंगे उसके बाद आपका पीएसटी होगा, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा और वेट जो है हाइट के अकॉर्डिंग आपसे मांगा जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें इस भर्ती की फॉर्म अप्लाई डेट के बारे में तो आप सभी को बता दें 30 अप्रैल 2022 से इसका फॉर्म अप्लाई शुरू होने वाला है, क्योंकि इसी दिन इसका फुल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और इसका फुल नोटिफिकेशन Assam Rifles के ऑफिशियली साइट पर और इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिलेगा। तो 30 अप्रैल बाईस से जो है आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और जैसे ही इसका लिंक एक्टिव किया जाता है आप सभी को बताएंगे कि कैसे इसका फॉर्म अप्लाई करना है। अगर आप सभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर चेक कर सकते हैं शॉर्ट नोटिफिकेशन। और यहाँ पे सैलरी की बात करें तो आप सभी को बता दें इसमें पैंतीस हज़ार से जो है आपका सैलरी शुरू होता है ट्रेनिंग पीरियड में, उसके बाद धीरे धीरे जो है आपका पेमेंट बढ़ता है। तो इसका जो ट्रेनिंग में आपको पेमेंट मिलेगा वह पैंतीस हज़ार के आसपास जो है दिया जाता है। इसके बाद दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो आपका ये वैकेंसी है क्लर्क का, इसका इनिशियल जो रैंक है वो है अभी हवलदार का जो है इसे इनिशियल रैंक जो है मिलता है। और ये वैकेंसी काफ़ी अच्छा है। Assam Rifles में जितने भी पोस्ट पर भर्ती आया है उन सभी में जो है क्लर्क पोस्ट जो है सबसे अच्छा है। तो आप सभी जो है अगर इस भर्ती में जाना चाहते हैं तो आपको मेहनत भी ज़्यादा करना होगा, क्योंकि इसमें कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट इसमें फॉर्म अप्लाई करते हैं और पोस्ट की संख्या आप सभी को पता है काफ़ी कम है। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे। अगर आप सभी का भी सपना है Assam Rifles में क्लर्क पोस्ट पर जाने के लिए तो आप सभी जो है इसके रिटेन एग्जाम की तैयारी आपको अच्छा से करना होगा। साथ ही साथ आपको टाइपिंग जो टेस्ट है ये इसमें भी आपको पास करना होगा, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा टॉप होता है। जो भी स्टूडेंट बिगनर है, टाइपिंग टेस्ट कभी नहीं किए हैं, उनके लिए जो है ये काफ़ी ज़्यादा टॉप रहेगा। तो दोस्तों कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।